ओके, तो दोस्तों अगर आप भी instagram पर एक नॉर्मल सा एक पर्सनल अकाउंट क्रिएट करके रखे हुए एंड काफ़ी लोगों का जो अकाउंट है ना, या तो दो अकाउंट होता है, या तो पब्लिक या तो प्राइवेट। काफ़ी लोग पब्लिक करके अपने अकाउंट को रखते हैं एंड काफ़ी लोग अपने अकाउंट को प्राइवेट करके रखते हैं। भाई लड़कियों का तो मैं मान सकता हूँ कि प्राइवेट किस लिए रखते हैं, फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ की वजह से, रील्स की वजह से, बट मुझे लड़कों का नहीं पता कि भाई वो लोग अपने अकाउंट को प्राइवेट किस लिए रखते हैं, वो किससे अपने आप को बचाते हैं, छुपाते हैं। डोंट वरी, ठीक है, इन सब चीज़ से हटकर, मजाक से हटकर अब मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आप अपना अकाउंट को प्राइवेट रखना चाहते हो एंड एक दिक्कत काफ़ी लोगों को आ रही है एंड अगर आपको भी वही दिक्कत आ रही है, दिन मैं आपको बता दूँ सही वीडियो पर आई हो। दिक्कत क्या, पहले ये जान लो कि अकाउंट प्राइवेसी पर जाते हैं ना लोग एंड अपने अकाउंट को प्राइवेट करने जब जाते हैं, इनेबल करते हैं इस फीचर को, इस ऑप्शन को, तो यहाँ पर इस टाइप का पॉपअप आता है, business accounts can't be private. And दोस्तों अगर ये प्रॉब्लम आपको भी आ रही है एंड आपका जो नॉर्मल सा अकाउंट है ना वो प्राइवेट अकाउंट में कन्वर्ट नहीं हो रहा, स्विच नहीं हो रहा है, देन आप सही वीडियो पर आए हो। इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखना, प्रॉब्लम सॉल्व होने वाला है हंड्रेड परसेंट। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करना है ताकि आपको जो जानकारी मिले ना भाई वो सही जानकारी मिल रही है। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो प्रोसेस क्या है, बहुत ही ईजी प्रोसेस, एक छोटा सा प्रोसेस है। तो सबसे पहले आपको ये चेकआउट करना है कि आपका जो अकाउंट है वो एक नॉर्मल सा पर्सनल अकाउंट है या फिर प्रोफेशनल अकाउंट है। जैसे कि ये मेरा प्रोफेशनल अकाउंट है एंड ये जो दिक्कत है ना, जो प्राइवेट अकाउंट्स नहीं हो रही है स्विच, वो सिर्फ और सिर्फ बिजनेस अकाउंट्स में आप वहाँ पर शो कर रहा है, बट जो दिक्कत है ना वो प्रोफेशनल अकाउंट का है। तो सबसे पहले ये चेक कर लेना कि भाई आपका जो अकाउंट है वो प्रोफेशनल है या फिर नॉर्मल सा है। अगर प्रोफेशनल अकाउंट रहेगा ना तो आपका यहाँ पर होम स्क्रीन पर आपके जो प्रोफाइल में प्रोफेशनल डैशबोर्ड शो होता है, कुछ इस तरह से देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। एंड सबसे पहले आपको इसको जो है ना एक पर्सनल अकाउंट में स्विच करना पड़ेगा, तब जाकर के आपका जो अकाउंट है ना वो प्राइवेट अकाउंट में स्विच होगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पर टैप करना है, नीचे स्क्रॉल करके क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल्स पर टैप करना है, ठीक है। यहाँ पर से आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिला है स्विच अकाउंट टाइप का, तो यहाँ पर टैप करके आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा ना, business account and personal account. तो आपका अकाउंट तो ऑलरेडी एक प्रोफेशनल अकाउंट है, इस वजह से आपका जो अकाउंट है ना वो प्राइवेट नहीं हो रही है। देन मैं आपको बता दूं कि आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको पर्सनल अकाउंट पर टैप करके यहाँ स्विच टू पर्सनल अकाउंट पर टैप करके कर देना है, आपको अपना एक पर्सनल अकाउंट यहाँ पर स्विच कर देना है। इतना करते ही आपका जो अकाउंट है ना देख सकते हो स्विच टू पर्सनल अकाउंट, आपका अकाउंट अब यहाँ पर से पर्सनल अकाउंट हो चुका है। एंड यहाँ पर देख सकते हो जो प्रोफेशनल डैशबोर्ड था ना वो यहाँ पर से हट चुका है। एंड अब आपका ये दिक्कत आ रही थी ना, देन मैं आपको बता दूं कि अभी नहीं आएगी। सबसे पहले ये चीज़ आपको कर लेना है, आपको अपने प्रोफेशनल अकाउंट से एक पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेना। एंड अगेन आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पर टैप करना, नीचे अकाउंट प्राइवेसी पर टैप करना एंड यहाँ पर प्राइवेट ऑप्शन को इनेबल कर देना, स्विच टू प्राइवेट। एंड अब देख सकते हो कि ये जो प्रॉब्लम है ना, जो पॉपअप शो हो रही थी ना, वो अब नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि इस स्टेप से आप भी अपने अकाउंट को यहाँ से प्राइवेट कर सकते हो। बहुत ही ईजी स्टेप्स था एंड काफ़ी लोगों को नहीं मालूम होती कि भाई जो प्रोफेशनल अकाउंट्स होती है ना वो यहाँ पर से प्राइवेट नहीं होती है, बिकॉज प्रोफेशनल अकाउंट बना ही है कि हमारे रील्स को, वीडियोस को या फिर फोटोज़ को रीच मिले, उसमें अच्छा इंगेजमेंट मिले, वायरल मिले, वायरल हो वीडियोज़ हमारी, ठीक है। इस वजह से प्रोफेशनल अकाउंट बनाया गया है। तो आई होप कि अगर इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखे होंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है ना हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो गई होगी। एंड अगर कोई भी दिक्कत आ रही है ना तो कमेंट में ज़रूर पूछना, आपका हेल्प ज़रूर करूँगा। वीडियो हेल्पफुल हुई तो लाइक करना एंड चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.